उत्रप्रदेश के हर्दोई के शहबाद में ठंड के कारण आग तापते हुए एक चौकिदार की दर्दनाक मोथ हो गई है आपको बता दे कि शालिक राम निवासी ग्राम नोरोजपुर जो एक दुकान में रात में चौकिदारी का काम किया करता था और दिन में रिक्षा चलाया करता था आज सुबह उसका शव जली हुई अवस्था में पेट्रोल पंप के निकट पाए गया है जलने की वज़े से उसके दोनों हाथ पैर अकड़े पाए गए हैं साथ ही उसके हाथ में बीडी दबी हुई मिली है उसके पास में ही आग जल रही थी बता दे कि जैसे ही लोगों को इसका पता चला तो इसकी सूचना पुलिस को दी गई सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची इस बारे एसाई देवेंदर सिंग ने बताया कि शब को कबजे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए भिजवा दिया है चोकिदार की मौट से परीजनों का रो रोकर बुरा हाल है ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेयर और सुच्क्राइब करें घन्ने वाल बाइब